अगर आपके पुत्रों पुत्री या किसी परिचित ने इस वर्ष दसवी एवं बारवी बोर्ड एक्जाम में 90% या उससे अधिक अंख प्राप्त किये हैं तो पूरे भारत के जैन टॉपर्स के सबसे बड़े समारों में पुरुस्कृत होने का मौका आपके सामने है परंपूर्जे सराकोधारक आचारिश्री 108 ज्यान सागर जी महराज की प्रेरणा वसानिध्य में आयोजिक होने जा रहा है 21 वा अखिल भारतिय प्रतिभा सम्मान समारोह 2020 जिसका पंजी करन 15 जुलाई 2020 से प्रारंभ हो गया है ओपन तो अल जैंस दिगंबर श्वेतंबर अल इंदिया बोट्स रिजिस्ट्रेशन के लिए लॉगन करे www.gyanpratibha.org date and venue will be informed to candidates ज्यान सुखसुपावा समस्तसंसार विकार बाह्ये समाधिगम्ये पर्मात्मसंगे सदेवदेवो हर्दे ममास्ता अहिंसा बिश्धर्म की स्री शांतिनात भगवान की सोले कारण परवराज की आचार सांत सागर च्छानी महराज की गुर्देव आचार स्री समस सागर जी महराज की यह है सोले कार परम पावन त्योहार हमारे बीच में चल रहा है बहुत तरह की बिसेस ताएं इस सोले कार परम को मैंने लेके बताई थी किस तरह से यह जो सोले कार भावनाए है हमारे जीवन के विकास में कैसे यह माध्यम कारण बन सकती है आपको बताया था दर्शन विशुद्धी आदी भावनाओं को जो भाते हैं बेती थेंकर प्रकरती परमात्मा पत को प्राप कर संसारिक जीवन पग पग पर समस्याओं के लिए हुए है और समस्याओं का समादान हो सकता है तो मेडिकल साइंस नहीं ज्यानिक तथ्या और पराण दश्टी से देखें ध्रम गंतू दश्टी से देखें साइतिकार की दश्टी देखें तो वो कहते है भावनाओं की निर्मलता परिणामों की जितनी बिशुद्धी होगी अच्छी भावनाओं होगी तो सस्त्र होगी अच्छी भावनाओं परियावर्ण के लिए और हवा में आकसीजन बढ़ाने के लिए भावनाओं का बड़ा प्रभाव है तो ये सोलेकार भावनाओं हम सब के चित को जहां निर्मल बनाती है बिचारों को पवित बनाती है परियावर्ण की सुद्धी में जहां और हवा में आकसीजन बढ़ाने के लिए भी आपकी भावनाएं काड़ बन सकती है दूशित भावनाएं होंगी तो वायू में ऑकसीजन घट सकती है और सेवा प्रोपकार की भावनाएं अहिंसक भावनाएं जीब दया की भावनाएं ये है परियावर्ण के सुद्धी में काड़ माद्यम बन सकती है यह जो भावनाएं हैं, जहां हमारे चित को निर्मन बनाती हैं, वहीं हमारे चिंतन को पवित बनाती हैं, है बच्ती के मन में कुछ रह कुछ बिचार चलते रहते हैं, और बिचार या तो अच्छी होंगी या बुरे होंगी, मैंने वे पंक्ती कई बार आपको और पने ताज कर देता हूँ भाब बनावे भाब बिगाले बनाएं भाबों से संसार बनाएं भाबों से संसार भाईया भाबों का बहुत बुच्चित्य खेल है और कौराना बाइरेस को परायत करने के लिए आपकी भाबना आपका आचार विचार आपका आचन संयमी जीवन यह कौराना जैसे महामारी को भी प्रायत कर शकता है तो इस चित्त को निर्मल बनाती है वो निर्मल चित्तोंगा अच्छे विचार परमात्मा की भक्ती की भाबना पुरोपकार की भाबनाएं सवहार्द की समरपन की भावनाएं कब होगी जब चिंतन आपका पवित्र होगी और ये भावनाएं चारित्र को उज़र बनाती हैं सम्मिक दर्सन ज्यान चारित्र की चर्चे आप सुनते हैं तो जितनी अच्छी भावनाएं हम भाएंगे संयम के बिचार बनेंगे हमारा आचन उतना पवित अच्छा बनेगा और पवित भावनाएं बहुत बड़ा भोजन है केलोरी बिटामिन्स कल यहां अखिल भारत वर्सी राष्टिय महिला सम्मेलन बेविनार हुआ पूरे देश की क्रीम थी अखिल भारत वर्सी तीच्छेत कमेटी एक से तीस बस परानी संस्ता की जो राष्टिय अध्रिक्षा शरीमती सर्ता जेन उसकी अध्रिक्षता कर रही थी और शुशिला जी जो भामाशा कहलाती है यह मुक्च अतिती और भी देश के जो बहुत बड़े बड़े पदों पर रही है ऐसी महिला तो जो कोटा की महा पौर रही जिसका नर्सिंग हों में जिनका बहुत प्रभाब मुझे लोगों ने बताया तो वो बोल रही थी मैंने वहार चाकले टोफी जितने बजार के बस्तुय नहीं खाती हूं मैं किसी शादी अन्य कोई सामुर्ट भोजन में पार्टियों में कोई मैं भोजन नहीं करती हूं मैं तो अपने घर में जो चीज बनाती हैं हम उसे ही खाते हैं कई महिलाओं ने संयुक्त परिवार में महिलाओं का योगदान कैसे राष्ट के उन्नती में महिलाएं योगदान दे सकती हैं संसकती के संदक्ष में ऐसे पंच साथ विश्वाँ पर चाती प्राप्त देश की महिलाएं और उनके बक्त भी बड़े महत पूर्णे थी अपने अपने बच्चों पर ध्यान देए जो कई इसमें प्राएकर जितनी बक्ता महिलाएं थी अमराबती तो जैपर बॉम्बे आदी अनेकों विवनिस्तानों की विवनिराज्यों की सिर्सस्त महिलाओं ने बिचार रखे और महिलाएं क्या नी कर सकती हैं महिलाएं तो एको सग बना सकती हैं घर को नग बना सकती हैं तो निश्चित उस राष्टी महिला सम्मिलन के माद्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द हमारी जीवन चरिया देख करके और एक डॉक्टर महिला बोल रही थी कि कई विदेश के होटलों में शाकारी भोजन की हमने पेना की तो विदेशी लोगों ने शाकारी भोजन किये कहा है तो बहुत तो कई रेस्टोरेंट में और होटलों में शाकाहरी भोजन ऐसे बहुत तरह के तक्ठ रखे उस महिला समिलने के माद्दम से देश की महिलाओं के साथ यवा जुरती बच्चों और कई महिलाओं से अधिया कि जो मा का पत्नी का जो घर पर भोजन बना जाता है उसमें भावना जुरती है उस डुक्टर महिला जो महापर भूत्पूर कोटा की रही उनने कहा शातिया जहां भोजन बने वाँ शातिया और भोजन बनाते समें परसंदता के साथ चोका में प्रिवेश कर ऐसी बहुत तरह की बात बताई थी तो नोकर नोकरानियों का कभी भी भोजन बनाया हुआ नहीं यूज करना चाहिए घर में जो भोजन बनाते हैं उसमें बिचारों की पवित्ता शुद्धी बजार के आटे का उप्योग नहीं बजार के मशालों का उप्योग नहीं हर चीज घर पर दयार कीजिए ये कुशल डॉक्टर वर्ल्ड की कुशल बक्ता उन सब की बात आपको बता रहा हूँ बजार का चीजें पसंदने करें घर की चीजें जूज करें तो किचन नहीं चौका और कई बार आपने शुना है किचन किच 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 जा होती रहे जो घर को नरक बना दे उसका नाम किचन है और चौका जिस घर में लगता है मुनराज आती है चौका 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 वो हमारे दमाग में बेचता है बिचारों को पवित्य करता है वह मेकाता है हमारे बिचारों को घर में शांती सुक्का कार बनता है तनाम मुक्ती के लिए भोजन ही आपको रोगी बनाता है भोजन ही आपको सस्त बनाता है ऐसी बहुत रहकी कुशल महिला बक्ताओं ने बात रखी थी तो मैं आपको बता रहा हूँ पवित और आज आवस्यका परिहार नाम की भावना आवस्यक जो जरूरी कार हैं ये कार आवस्यक केलाते हैं और जिसमें किसी प्रकार की भी हमी संबब नो हो उसे अपरिहार कार केहते हैं आपके आवस्यक कार तो नहाना हैं नोट छापना हैं बच्चों का लालन पालन करना हैं फिलेड बनाना हैं किसी को बस हाई पेसा हाई पेसा भाईया ये आवस्यक कार नहीं है ये तो संसार के कार हैं हमारे आचारों ने आवस्यक कारियों में छे आवस्यक कार बताए हैं बंदो निर्वा जो है वो जीवन का गुजारा करने वाला है और निर्मान जो जीवन के मुल्यों को प्राप्त कराता है वो निर्मान के लाता है सम्मिक दश्टी भारती संसकती में जीने वाला वो है और जो निर्वा है वह इन की इन प्रकारे ने तो भैया हमें ये नर्जीवन मिला है देव पूजा गुरु पास्ती स्वाध्याई सैमस्तपह दानम चैत ग्रहस्ताणाम सत कर्मानी दिने दिने तो ये देव पूजा गुरु की उपाशना और स्वाध्याई सैम मन और इंद्री पे कंटोल करना ये है इंद्री सैम है और छेयो का है प्राणी मात की रक्षा करना एक इंद्री से लेके पंचिंदी तक के सभी जीवों का संदक्षे करना ये प्राणी सैम के लाता है और दान ये गस्तों के छे आवस्च कार हैं जो पत्तिन करना चाहिए जैसे इस नान जरूरी है भोजन सरीर के लिए जरूरी है वह स्वाच्छो स्वास जरूरी है ऐसे हर बैक्ति को सामन जो भी जीवन बित कर रहा है मैंने छे को मेडिशन मानता हूँ टेबलेट है ये छे टेबलेट अगर रोज कोई सच्चे दिल से लेगा तो शायद कोराना बारेस उसके सामने घुटने टेक सकता इतनी ताकत है इनका संबन्द सर्ग मोख छपन मात से नहीं है संबर निज्रा मात से नहीं है इन छे आवस्यकारों का संबन्द आपकी पारवारिक शांती से आपकी तनकी सथा से समाज की सथा से सर्ग में जीवन बतीत करना है तो छे आवस्यकार रोज मंद्री के दर्शन लोग डाउन च तो निश्चित देव पूजा है गुरू पास्ती जो संयमी है जान जान तप में लीन रहते हैं उनके दर्शन पूजन आदी के माध्यम से और उनकी समागम से बहुत रेकलेक चिकसक डॉक्टर बोल रहे थे कि सादू समागम में जो बच्चे बच्चियां परवार रहते हैं वे बहुत बुराईयों से बच्चते हैं पवित भामना हैं और उर्जा हमें शादियों के दर्शन आदी से मिलती है तो गुरू पास्ती है और धार्मिक गंतों का पटन पाठन है और संयम मन इंद्री पे कंटॉल कई लोग सजा दे रहे हैं कोराना बारेस को पायद करना च उन्हें को जीवन में अपनाएं और तब इच्छाओं पे कंटॉल करें और दान न्याई नीती से अर्जित कमाई हैं उसका कुछ परशेंट रोज भोजन जरूरी हैं सौचो सौच जरूरी हैं तो यह च्छे आवस्सकार भी ब्यक्ति को जरूरी हैं यह तो गस्तों की बात की मौनी महराज के भी छे आवस्सकार हैं समतां शामाय की साधना और बंदना एक तीर ठनकर की इस्तुति करते हैं उन्हें बंदना केते हैं और जो इस्तुति है वह चोवीस तीर ठंकरों की उन्हें इस्तुति बोलते हैं और प्रतिक्रमण जो गल्ती हो जाती है उसका पश्चा ताप करना है प्रतिक्रमण है और प्रत्याख्यान पापों का त्याग और कायोश सरीर से मुव ममता का त्याग करना इच्छे मुंदराज की आवस्चकार है और इनकी द्वारा विकास होता है यह इन आवस्चकों से जीवन का निर्मान होता है इनकी आवस्चकों से जीवन का निर्मान होता है